अजीज कुराशी ने कहा बिठाना और हिंदत्व की बात करना डूब मरने की बात है विवादित बयानों की बचार करते हुए कुरेशी ने ये भी कह दिया कि यदि उन्हें कॉंग्रेस से निकालना है तो निकाल दिया जाए फिर उन्होंने मुसल्मानों को भड़काते हुए कहा 22 करोड मुसल्मानों ने चूणिया नहीं पहनी है एक दो करोड मर भी जाए तो कोई बात नहीं कुरेशी उत्रपदेश और उत्राखंड समें तीन राज्यों के राजिपाल रह चुके हैं वोकि इन सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं मत्रीश के विदीशा जिले की लड़ेरी भायोजीते कारिकरम में कुरेशी ने बयान दिये कुरेशी ने कहा मुसल्मान किसी पार्टी के गुलाब नहीं है कॉंग्रिस का भी नाम लेते हुए पूर राजिपाल ने कहा मुसल्मान क्यों वोट दे आपको नौकरी आप नहीं देते, पुलिस, सेना, नेवी में नहीं लेते फिर क्यों मुसल्मान आपको वोटते कुरेशी ने बढ़काओ बयान देते हुए कहा कि देश में 22 करोड मुसल्मान है और एक-दो करोड मर भी जाएं तो कोई हर्ज नहीं लेकिन ना हमने को तान छोड़ पे जाएंगे अजीज कुरेशी इस दुरान अपनी ही पार्टी के खिलाप भी उखड़े नजर आए और हिंदुत्व के एजेंडे पर चलने का रोप लगाते हुए इसे दूर मरने की बात कही प्रियंका गांधी की नर्मदा पूजा पर भी परूप्च रूप से निशाना साधा कुरेशी ने कहा कॉंग्रेश के कुछ लोग आज बात करते हैं हिंदुत्व की यात्रा की जै गंदा मैया जै नर्मदा मैया शर्म की बात है मुझे कोई डर नहीं है निकाल देना पाटी से नहरू के वारिस कॉंग्रेश की लोग आज धार्मिक यात्रा निकालते हैं जय बोलते हैं, गर्व से कहो हिंदू हूँ बोलते हैं, कॉंग्रिस दफ्तर में मूर्ती बिठाते हैं, डूब मरने की बात है। बता देंगे आजिस कुरेशी कई बार अपने विवादित बयानों को लेकर चर्चा में रहे हैं।